मित्रों, आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम जानने वाले हैं कि हस्तरेखा के द्वारा हम अपने जन्म मास की गणना किस प्रकार कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनको अपना Birth month जो है वो पता नहीं होता, तो किस प्रकार हमें ज्ञात करना है, विशेषतः इसके लिए आपको क्या करना है, अपने दोनों हाथों की तर्जनी उंगली को लेना है। तर्जनी उंगली ये वाली आपकी होती है, अंगूठे के बराबर वाली उंगली तर्जनी उंगली होती है। अब ये जो तर्जनी उंगली है इसका भी आपको कौन सा लेना है, दूसरा और तीसरा पर्व। पहला पर्व ये हो गया, दूसरा और ये तीसरा। तो आपको कौन से पर्व लेने हैं, दूसरा और तीसरे पर्व को देखना है। तो दोनों हाथों की दूसरे और तीसरे पर्व में जब आप देखोगे तो आपको देखना है कि यहाँ पे खड़ी रेखा कितनी है, और विशेषतः जो खड़ी रेखा होगी उसमें आपको ये ध्यान रखना है जो बिल्कुल शुद्ध हो, दोष रहित हो, टूटी फूटी नहीं हो और खंडित ना हो, तो उस प्रकार की रेखा, शुद्ध रेखा को आपको देखना है। मान लीजिए यहाँ पर दो रेखा इधर हैं, दो इधर हैं, चार हो गई, और एक एक रेखा आपके दूसरे हाथ में भी आपने देख लिया, मतलब कुल मिलाकर आपने मान लीजिए छह रेखा आपने देख ली। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, दूसरे और तीसरे पर्व, पर्व में तर्जनी उंगली के दोनों हाथों की आपको रेखाएं गिन लेनी है। जो गिनकर रेखा आई है उसको आपको क्या करना है, तेईस से आपको गुना कर देना है। तेईस से जैसे ही आप गुना करते हैं तो क्या आ जाएगा आपका, एक सौ अड़तीस आ जाएगा। और फिर क्या करना है आपको, फिर आपको बारह से भाग करना है इस एक सौ अड़तीस को, क्योंकि बारह क्या होती है, राशियां होती है, और जैसे ही बारह से आप भाग करते हैं तो बारह एकम बारह और ये आपका बारह एकम बारह, तो कितना आ गया शेषफल, छः शेषफल आपका आ जाता है। तो जो ये शेषफल आएगा, ये शेषफल आपकी राशि होगी और उस राशि के हिसाब से आपको मास का, महीने का आपको पता लग जाएगा। जैसे इसमें शेषफल छः कन्या राशि आती है तो इसके हिसाब से आपका आश्विन मास होगा। इस बारह राशियों के हिसाब से बारह मास का जो चार्ट है वो हम जो सामुद्रिक शास्त्र की पुस्तक से लिया गया है वो हम आपको वीडियो के अंत में दे देंगे। तो इस प्रकार से आप अपने जन्म मास की गणना कर सकते हैं। तो मित्रों, जानकारी अगर आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय माता दी।